नमस्कार। क्या आपको पता है success का मतलब क्या होता है? जीवन में अगर आप सब कुछ पा लेते हो ना, अच्छा जो आपने लक्ष्य सोचा आपने और वो लक्ष्य आपने पा लिया, आप जीवन में success हो गए। लेकिन आपको क्या लगता है, आपका लक्ष्य पाना ही जीवन में success है? आपके जीवन में अगर किसी लक्ष्य को आपने पा लिया तो क्या वो आपकी सफलता है? नो, नेवर। अगर आप किसी फील्ड में success हो, आप सफल हो, तो आपके पास में ये पांच चीजें होनी चाहिए। अदरवाइज आपके success होने का कोई मतलब नहीं है। आपने इतनी मेहनत की, आपने इतनी भाग दौड़ की अपने लक्ष्य के लिए और वो लक्ष्य पाया भी आपने, लेकिन अगर वो लक्ष्य आपने पा लिया और ये चीजें आपके पास में नहीं है ना, तो वह सफलता, वह success आपके लिए कुछ काम की नहीं है। वो पांच बातें कौन सी हैं? नंबर वन, आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। आप success हो गए, आप टॉप पर पहुंच गए, और अगर आपकी हेल्थ अच्छी नहीं है ना, तो यह success आपकी कुछ काम की नहीं है। मान लो आपने लाखों करोड़ों रुपए कमा लिए और अगर आपकी हेल्थ अच्छी नहीं है तो वह पैसे किस काम के? वह पैसे आपके कुछ काम के नहीं है, वो एक रद्दी कागज के बराबर होगी। आप लाखों करोड़ों रुपए देकर भी आपकी हेल्थ नहीं खरीद सकोगे आप। इसलिए जीवन में हमेशा ध्यान रखना, इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में अपनी हेल्थ पर जरूर ध्यान देना। आप success हो तो आपकी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए। आप भाग दौड़ भरी जिंदगी में आप अपनी हेल्थ पर ध्यान नहीं देते हैं, और जब आप समय आता है ध्यान देने का हेल्थ पर, तब वो समय निकल चुका होता है। इसलिए हेल्थ पर ध्यान जरूर देना। सेकंड, आप फाइनेंशियली फ्री होने चाहिए। आप success हो, आप टॉप लेवल पर पहुंचे हो, लेकिन अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है, इसको पैसे देने, उसको पैसे देने, वहां पैसे चुकाने, वहां वो करना है, तो इसका मतलब वो success होना कोई मतलब का नहीं है। आप success हो तो फाइनेंशियली फ्री होने चाहिए, माइंड बिल्कुल स्ट्रेस फ्री होना चाहिए फाइनेंस को लेकर। कुछ अच्छा खासा बैंक बैलेंस हो आपके पास होना चाहिए। अगर आप रोज एंड रोज फाइनेंशियली दिक्कतों का अगर सामना कर रहे हैं ना, तो वह success होना भी आपका कोई मतलब का नहीं है। थर्ड, आप और आपका परिवार खुश होना चाहिए। आप भाग दौड़ भरी जिंदगी में अगर आप टॉप लेवल पर पहुंच जाते हो और अगर आपका परिवार, आपके बेटे, आपकी पत्नी, आपका परिवार, अगर आपके परिवार में शांति नहीं है ना, तो वह success क्या काम की।
success वही काम की होती है जब परिवार में शांति होती है, परिवार में प्रेम होता है, परिवार में उल्लास होता है। आप अगर भाग दौड़ भरी जिंदगी में अपने परिवार को अगर टाइम नहीं देते हो ना, तो वह success कोई मतलब की नहीं है। आप और आपका परिवार हमेशा खुश होना चाहिए success में, वरना तो क्या है, आप दाल रोटी खाकर भी success हो सकते हो। संतोष आपके जीवन में होना चाहिए। फोर्थ, आप success हो तो आपके पास में टाइम होना चाहिए। आप success हो गए तो आप कहते हो यार मेरे पास तो टाइम ही नहीं, नहीं कहीं आना जाना, कहीं भी अपने परिवार के लिए भी समय नहीं है, अपने समाज के लिए भी समय नहीं है, तो यह success आपकी कुछ काम की नहीं है। आपके success होने का मतलब आपके पास टाइम होना चाहिए, टाइम टू टाइम हर कार्य आपका फिक्स होना चाहिए। आप यह नहीं कहें मेरे पास ये करने का टाइम नहीं है, मेरे पास परिवार के लिए टाइम नहीं है, मैं ये नहीं कर सकता हूँ। ये अगर आप करोगे ना तो आपके success का कोई मतलब नहीं है। आपको अपने परिवार के लिए तो समय निकालना होगा, बाकी वो success आपके कुछ काम की नहीं होगी। फिफ्थ, आपके रिलेशन अच्छे होने चाहिए। आप success हो गए, आप टॉप पर पहुंच गए, और अगर आपके लोगों से आपके रिलेशन अच्छे नहीं है ना, तो success होना कोई मतलब का नहीं। इंसान की success तभी गिनी जाती है जब उसके समाज में, तब उस, जब उसके परिवार में और हर जगह उसके रिलेशंस अच्छे हों। आपके समाज में, आपके हर जगह आपकी वैल्यू होनी चाहिए, तभी उस success का मतलब होता है। अदरवाइज ऐसी इन सब बातों के अलावा अगर आप success पाते हो ना, तो वह success कुछ काम की नहीं होती है।